नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
बंगाल विधानसभा चुनाव 2021 को लेकर सीएम ममता बनर्जी का ऐलान, नंदीग्राम और भवानीपुर विधानसभा सीट से लड़ेंगे चुनाव। जी हां, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव 2021 से पहले भारतीय जनता पार्टी और तृणमूल कांग्रेस में जुबानी लड़ाई छिड़ गई है। दोनों दल के नेता मैदान में ताल ठोककर उतर चुके हैं, कोई किसी से पीछे नहीं, लेकिन इस बार चुनाव बेहद ही रोचक होने वाला है। दरअसल टीएमसी के गढ़ में सेंध लगाने में बीजेपी को बड़ी कामयाबी मिली है। ममता की पार्टी के कई नेताओं ने चुनाव से पहले ही बीजेपी का दामन थाम लिया है, लेकिन उसके बाद भी सीएम ममता बनर्जी ने हुंकार भरते हुए फिर से सत्ता में वापसी का भरोसा जताया है। इसी कड़ी में सीएम ममता बनर्जी ने ऐलान करते हुए कहा कि वह पश्चिम बंगाल की नंदीग्राम और भवानीपुर विधानसभा सीट से चुनाव इस बार लड़ने का ऐलान किया है। ममता बनर्जी का ये ऐलान एक तरह से बीजेपी को संकेत है कि आगामी विधानसभा चुनाव में कांटे की टक्कर है। दरअसल ममता बनर्जी ने जिस नंदीग्राम से चुनाव लड़ने का ऐलान किया है, उसी सीट पर टीएमसी के बागी नेता सुवेंदु अधिकारी का कब्जा है और उनका गढ़ माना जाता है। लेकिन चुनाव से पहले ही सुवेंदु अधिकारी ने टीएमसी से अलग होकर बीजेपी में शामिल हो गए हैं। फार्मर्स प्रोटेस्ट को लेकर किसानों की ट्रैक्टर रैली पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, Delhi में किसे एंट्री देनी है या नहीं देनी, ये पुलिस तय करेगी। जी हां, नए कृषि कानूनों के विरोध में सड़कों पर उतरे किसानों का आंदोलन सोमवार को चौवनवें दिन जारी है। किसान अपनी मांगों से पीछे हटने को तैयार नहीं है। किसान नए कृषि कानूनों को निरस्त करने और न्यूनतम समर्थन मूल्य पर फसलों की खरीद की कानूनी गारंटी की मांग को लेकर अड़े हैं। सरकार के साथ नौवीं बार की बैठक भी असफल साबित हुई है। किसान संगठनों की अगुवाई में देश की राजधानी Delhi की सीमाओं पर किसान डेरा डाले हुए हैं। इसी बीच किसान नेताओं ने ऐलान किया था कि 26 जनवरी यानी कि गणतंत्र दिवस पर किसान ट्रैक्टर रैली निकालेंगे, जिसके बाद Delhi पुलिस ने कानून व्यवस्था का हवाला देते हुए सुप्रीम कोर्ट में एक अर्जी दायर की थी। गणतंत्र दिवस पर किसानों की प्रस्तावित ट्रैक्टर रैली पर सुप्रीम कोर्ट ने बुधवार को सुनवाई की। आपको बता दें कि इस दौरान सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि Delhi में प्रवेश का सवाल एक कानूनी और व्यवस्था की स्थिति है, जिसे पुलिस द्वारा निर्धारित किया जाना है। केंद्र की ओर से पेश अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का कहना है कि किसानों द्वारा ट्रैक्टर रैली अवैध होगी और Delhi में 5000 लोगों के प्रवेश की संभावना होगी। दरअसल पुलिस को डर है कि किसानों की आड़ में कहीं आतंकवादी घटनाओं की बड़ी घटना को अंजाम ना दे दें। वैसे भी आतंकी संगठन खालिस्तान समेत कई अन्य बड़ी वारदात को अंजाम देना चाहते हैं।
PM Modi ने सूरत अहमदाबाद मेट्रो प्रोजेक्ट के दूसरे फेज का किया शुभारंभ, कहा पूरे शहर के अहम व्यापारी केंद्र को आपस में करेगा कनेक्ट। जी हां, पीएम narendra modi ने गुजरात में एक बार फिर से बड़ा तोहफा दिया है। प्रधानमंत्री ने अहमदाबाद मेट्रो प्रोजेक्ट के दूसरे चरण और सूरत मेट्रो प्रोजेक्ट का भूमि पूजन वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किया। इस कार्यक्रम में गृहमंत्री अमित शाह, राज्यपाल आचार्य देवव्रत, सीएम विजय रूपाणी सहित केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी भी मौजूद रहे। PM Modi ने कहा कि सूरत में मेट्रो नेटवर्क एक प्रकार से पूरे शहर के महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्रों को आपस में कनेक्ट करेगा। प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि अहमदाबाद के बाद सूरत गुजरात का दूसरा बड़ा शहर है जो कि मेट्रो जैसे आधुनिक पब्लिक ट्रांसपोर्ट सिस्टम से जुड़ेगा। सूरत में मेट्रो नेटवर्क एक प्रकार से पूरे शहर के महत्वपूर्ण व्यापारिक केंद्र को आपस में कनेक्ट करेगा। डोनाल्ड ट्रंप का ट्विटर बैन होने पर भड़के जूनियर ट्रंप, एलन मस्क से लगाई ये गुहार। जी हां, डोनाल्ड ट्रंप तो इन दिनों अपने सोशल मीडिया अकाउंट को लेकर चर्चा में हैं ही, साथ ही उनके बेटे ट्रंप जूनियर भी खबरों में हैं। दरअसल ट्रंप जूनियर ने दुनिया के सबसे अमीर व्यक्ति और टेस्ला और स्पेस एक्स जैसी कंपनियों के फाउंडर एलन मस्क से गुहार लगाई है। ट्रंप जूनियर ने अपील की है कि एक ऐसा सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म बनाया जाए जहां उनके पिता डोनाल्ड ट्रंप को बैन न किया जा सके। आपको बता दें कि हाल ही में डोनाल्ड ट्रंप का ट्विटर अकाउंट सस्पेंड कर दिया गया था। इसके बाद उनका फेसबुक, इंस्टाग्राम, स्नैपचैट और यूट्यूब भी बैन किया गया था। ट्रंप के बेटे ने इंस्टाग्राम पर वीडियो पोस्ट करते हुए कहा कि आखिर एलन मस्क एक सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म क्यों नहीं बनाते हैं। उन्होंने इस काम को अपने बलबूते पर किया है। उन्होंने बड़ी-बड़ी सरकारों से इस काम को बेहतर और किफ़ायती तरीके से करके दिखाया है।